जय हिंद साथियों, अभी हम लोग उपस्थित हैं Exam Tour चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं, आज सुबह 10 बजे से मीटिंग था bssc cgl exam conduct कराने को लेकर, यानी कि आपका एग्ज़ाम 23 और 24 दिसंबर को होगा या नहीं होगा, इसको लेकर सफल आयोजन को लेकर लगातार मीटिंग चल रही थी। और इसी में सभी जिला के डीएम डीएम और जितने भी पुलिस प्रशासन हैं उन लोगों में डीएम सभी लोग जुड़े और इसके आयोजन को लेकर क्या-क्या सावधानी बरतना है, कैसे क्या करना है, इन सारी चीज़ों पर बात हुई। और आपसे बता दें, थोड़ा सा सबको लग रहा था कि यदि इसी बीच में चुनाव है तो क्या चुनाव को लेकर एग्जाम डेट को बढ़ाया जा सकता है, लेकिन अभी तक का जो न्यूज़ है उसमें ये कंफर्म हो चुका है कि आपका एग्ज़ाम तेईस और चौबीस को यानी कि दिसंबर में ही लिया जाएगा। अब एग्ज़ाम डेट बढ़ने की बहुत कम संभावना है, पहले प्रबल संभावना थी लेकिन अब बहुत कम संभावना है। इसकी पुष्टि की बात कीजिएगा तो कई सारे डीएम लोगों के द्वारा इसकी पुष्टि कर दी गई है। पुष्टि में क्या कि सफल आयोजन को लेकर मीटिंग हुआ, ये बात जो मीटिंग हुआ उसको लेकर वो लोग पुष्टि किए हैं। लेकिन आपको बहुत जल्द, यानी मैं इससे पहले भी वीडियो बनाया था तो बता दिया था कि 10 से <coughs> 15 के बीच में, यानी वह 12 हो सकता है, 13 हो सकता है, किसी भी समय आपको एडमिट कार्ड जारी कर दिया जा सकता है। देखिएगा यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा क्या दिया गया है। पुलिस महानिदेशक बिहार, सभी अनुमंडलीय पदाधिकारी बिहार, सभी पुलिस महानिरीक्षक बिहार, सभी पुलिस उप महानिरीक्षक बिहार, इन सभी लोगों का मीटिंग था। क्या था विषय था? बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना के विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार बाईस तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रारंभिक प्रतियोगी परीक्षा के सफल आयोजन हेतु दिनांक दो बारह दो हज़ार बाईस को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम में आयोजन करने के संबंध में। देखिए तो सभी लोग इसमें उपस्थित रहे और सभी लोगों को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा बताए, बातचीत किया गया। बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि एग्जाम, एग्जाम के बीच में यानी कि थोड़ा सा समस्या हो सकता है, लेकिन इन समस्याओं का समाधान करने का बोला गया, ये नहीं बोला गया कि एग्जाम डेट बढ़ेगा। आप अपने अपने समस्या को रखें सभी लोग, लेकिन उसका समाधान करने को बताया गया। ये एग्ज़ाम किस तरीका से, कैसे 100% सही और पारदर्शी तरीका से कराया जा सकता है, इसको लेकर ये मीटिंग था। पुलिस प्रशासन। और आपसे बता दें, जब भी विश्व, चूँकि डीएम के आदेश के बाद ही वहाँ पे जो भी विद्यालय होगा वहाँ <coughs> डीएम के मॉनिटरिंग में ही सभी की नियुक्ति होती है, और इसलिए इस बार सबसे खास ध्यान ये रखना है कि कोई ऐसा जो आ, सबसे खास ध्यान ये रखना है कि जहाँ पर भी किसी प्रकार का यदि इससे पहले यानी कि कभी भी किसी एग्जाम में यदि किसी सेंटर पर धांधली हुआ है उस सेंटर को नहीं रखना है। इन सारे चीज़ को लेकर डीएम को निर्देश भी दिए गए। और आपसे बता दें, यदि अभी भी सब कुछ सही रहा तो आपका एग्ज़ाम वहीं सेम यानी दिसंबर में होगी। अब आप अपने आप को एकदम तैयारी में रम दे और एक बात बता दें, केवल और केवल यदि अभी से भी पॉजिटिव आप पढ़ाई कर लेंगे तो आपका पीटी रिजल्ट हो सकता है। यदि यहाँ आप थोड़ा बहुत इधर उधर करते हैं, करने का अर्थ हुआ कि आप छोड़ते हैं, पढ़ते हैं, इधर उधर करते हैं, तो आपका रिजल्ट गिर सकता है। इसलिए आप मैक्सिमम प्रयास करें कि आप अच्छा से मेहनत करें, रिवीजन ज़्यादा करें, कम से कम हो नया पढ़ने का प्रयास करें। रिवीजन को ये नहीं करना है कि छोड़ देना है, रिवीजन पर विशेष ध्यान देना है और लगातार पढ़ना है। इसके बावजूद आपसे बता दें, यदि आप Exam Tour पर नए हैं तो Exam Tour को ज़रूर सब्सक्राइब करें और जो भी नोटिस आएगा वह नोटिस आप लोगों को समय से मिल जाएगा। सुबह में ही मालूम चल गया था कि मीटिंग हुआ, लेकिन दस साढ़े दस बजे से शुरू हुआ। उसके बाद मीटिंग समाप्त होने के बाद कोई वैसा कंक्लूजन नहीं निकल के आ रहा था, जिसके कारण मैं आप लोगों को वीडियो नहीं दिया। लेकिन अभी तक मालूम चल रहा है सूत्रों के मुताबिक कि आपका एग्जाम उसी डेट पर लिया जाएगा। इसकी पुष्टि वेस्ट चंपारण के डीएम के ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जाकर देख सकते हैं, फेसबुक वगैरह पर, वहां पर भी बता दिया गया है कि वहां मीटिंग हुआ। लेकिन क्लियर कब होगा, जब आपका अब 10 के बाद एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। तो, तो आप जरूर चैनल को सब्सक्राइब करें, लोगों में शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, जय युवा।